Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number 174 लगाते हैं UPPCS के लिए। और आज डेट थी 17 फरवरी, मतलब अभी तक है 12 बजे तक 2021, और आज का ये लास्ट टेस्ट है UPPCS के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 पर आ जाइए। पायरोमीटर, ये प्रश्न कई बार सामने आया होगा, क्या नापा जाता है इसे बताइए। देखिए, आर्द्रता तो हाइग्रोमीटर से नापते हैं, यानी ह्यूमिडिटी, तो ये तो होगा नहीं। वायुदाब बैरोमीटर होता है। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है, ठीक है। ग्राफ अगर पूछा जाए तो सिस्मोग्राफ है, तो ये भी नहीं है। उच्च तापमान नापने के लिए जो है पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है, जैसे कि सन, सूर्य आदि का टेम्परेचर। तो पायरोमीटर जो है उच्च तापमान नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। बात करें आर्द्रता की तो हाइग्रोमीटर अपेक्षित आर्द्रता मापने के लिए, वायु का दाब बैरोमीटर से नापा जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? ध्वनि प्रबलता की इकाई डेसिबल, अश्व शक्ति शक्ति की इकाई है, समुद्री मील नौ संचालन में दूरी की इकाई है, सेल्सियस से ऊष्मा की इकाई। करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है, इनकरेक्ट है। सेल्सियस तो तापमान नापने के लिए होता है ना, ऊष्मा थोड़ी। तो सेल्सियस पैमाने का आविष्कार जो है स्वीडन के वैज्ञानिक सेल्सियस ने किया था, इन्हीं के नाम पर सेल्सियस पड़ा। इसके द्वारा तापमान को मापा जाता है। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाइए। स्टील से स्टेनलेस स्टील प्राप्त करने के लिए उसमें कुछ तत्वों को मिलाकर उसे और अधिक संसाधित किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा उस कार्य के लिए प्रयुक्त नहीं है, बताइए। स्टेनलेस स्टील बनाने में कार्बन की आवश्यकता होती है, निकल की आवश्यकता होती है, सिलिकॉन की आवश्यकता नहीं होती, मैग्नीज की आवश्यकता होती है। तो देखिए, स्टील से स्टेनलेस स्टील प्राप्त करने के लिए उसमें कार्बन, मैग्नीज और निकल को मिलाकर उसे अधिक संसाधित किया जाता है, जबकि इसमें सिलिकॉन जो है इसका प्रयोग नहीं होता। नंबर 4 है, कौन सा बर्ड फ्लू का वायरस है? बर्ड फ्लू का वायरस कौन सा है इसमें? H5N1। तो देखिए, मूलतः बर्ड फ्लू जो है एक प्रकार का संक्रमण होता है जो H5N1 avian influenza virus के कारण होता है। किसके कारण? H5N1 avian influenza के कारण। दक्षिण अफ्रीका ने पहली बार 1961 में इसे पक्षियों में देखा था। बर्ड फ्लू का पहला मानवीय संक्रमण हांगकांग में हुआ था 1997 में, 1997 में। निम्नलिखित में से कौन सी ड्रग गिद्धों की जनसंख्या की कमी के लिए उत्तरदायी है?
देखिए गायों को दी जाती है ये, गायों, भैंसों या मवेशियों को दी जाती है डिक्लोफेनिक सोडियम फीवर में उनके, ठीक है। अब वो इसे खा के जो है जब गाय जो है मृत हो जाती है तो उसको गिद्ध जब खाते हैं और ये बार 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 साल दर साल लंबे सालों के बाद जो है गिद्धों की संख्या धीरे धीरे कम होने लगी। फिर बाद में पता चला कि ये गिद्धों के मरने का कारण था, ठीक है, जो मवेशियों को दी जाती थी उपचार के तौर पर। तो डिक्लोफेनिक सोडियम जो है जानवरों के लिए दर्द निवारक के रूप में प्रयुक्त होता था, वो होता है, अब तो बंद है। भारतीय उपमहाद्वीप में गिद्धों के समाप्त होने का महत्वपूर्ण कारण यही है, डिक्लोफेनिक नामक दर्द निवारक दवा। तो लिवर किडनी फेल हो जाते थे इससे गिद्धों के। धावन मशीन मतलब वॉशिंग मशीन का कार्यकारी सिद्धांत कौन सा है इसमें? अपोहन या अपकेंद्रण बताइए इनमें से ही है। ऑप्शन नंबर ए अपकेंद्रण, अपकेंद्रीकरण। तो देखिए वृत्तीय गति में अभिकेंद्रीय बल के अतिरिक्त एक अपकेंद्रीय बल भी काम करता है। यह अभिकेंद्रीय बल के विपरीत बाहर की तरफ लगता है। दूध से मक्खन निकालना तथा कपड़े धोने की मशीन का कार्यकारी सिद्धांत अपकेंद्रीकरण के उदाहरण है। अपोहन यानी डायलिसिस द्वारा गुर्दे के खराब होने की स्थिति में रक्त का शुद्धिकरण जो है वो किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली रत्ती जो होती है वो किसके बीजों से प्राप्त होती है? स्वर्णकारों के द्वारा प्रयोग में लाई जाने वाली रत्ती अनावृतबीजी पौधों से, ठीक है, अनावृतबीजी पौधों से। तो सीधे सीधे याद रखिएगा, स्वर्णकारों द्वारा प्रयोग की जाने वाली जो रत्ती है वो अनावृतबीजी पादपों से जो है वो प्राप्त की जाती है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस पेड़ के बेर का प्रयोग चंगेज खान ने अपनी सेना में ऊर्जा को बढ़ाने के लिए किया था? चंगेज खान ने इनमें से किस पेड़ के बेर का प्रयोग अपनी सेना में एनर्जी को बढ़ाने के लिए किया था? Sea buckthorn, option number B है इसका आंसर। तो देखिए भारत के लद्दाख, भारत के लद्दाख की पहाड़ियों में सीबकथॉर्न नामक औषधीय तथा पौष्टिक गुणों से युक्त वनस्पति पाई जाती है। इस पेड़ के बेर का प्रयोग चंगेज खान ने अपने सैनिकों की ताकत बढ़ाने के लिए किया था। रूसी अंतरिक्ष यात्रियों ने इस पौधे के तेल का प्रयोग कॉस्मिक विकिरण से बचाव के लिए किया था। फ्लाई ऐश जो होती है एक प्रदूषक है, वो किसके जलने से पैदा होता है बताइए? पत्थर के कोयले के जलने से, लकड़ी के कोयले के जलने से, मिट्टी के तेल या डीजल के जलने से, या फिर सीएनजी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के जलने से। सीएनजी के जलने से नहीं, डीजल पेट्रोल के जलने से नहीं, लकड़ी के कोयले से नहीं, ये होता है पत्थर के कोयले से जलने से।
तो पत्थर के कोयले को जलाने से जो है फ्लाई ऐश नामक प्रदूषणकारी राख निकलती है। हमारे शरीर में अम्लता तथा क्षारकता के बीच जो तत्व संतुलन बनाए रखता है उसका नाम क्या है? देखिए, ब्लड प्रेशर को मेंटेन करने के लिए जो है पोटेशियम की आवश्यकता होती है और सेब में ये पर्याप्त मात्रा में है, ठीक है। लेकिन यहाँ उत्तर है फास्फोरस, शरीर में अम्लता और क्षारकता को संतुलित करने के लिए। तो मानव शरीर में फास्फोरस का काम है अम्लता व क्षारता के बीच संतुलन बनाए रखना। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? उसी विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है जिसका रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, मतलब विटामिन बी बारह, ऑप्शन नंबर डी। तो विटामिन बी बारह में कोबाल्ट होता है। विटामिन बी बारह न्यूक्लिक अम्लों के संश्लेषण तथा रुधिराणुओं के निर्माण में भाग लेने वाले एंजाइमों का सह एंजाइम होता है। यह वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। एनीमिया के उपचार के लिए इसके इंजेक्शन लगते हैं। इसकी कमी से तंत्रिका तंत्र की कार्यवाही गड़बड़ा जाती है, कार्य की गड़बड़ा जाती है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? अभी बताया था, पोटेशियम किसमें मिलेगा? सेब में मिलेगा, और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है ये। तो हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए पोटेशियम आवश्यक है। दृष्टिपटल यानी रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है, जो चित्र बनता है, वो कैसा होगा? कई बार बताया है। एक तो रियल होगा, इन्वर्टेड होगा, ठीक है, रियल होगा, इन्वर्टेड होगा, और क्या होगा? स्मॉल होगा। ये तीन चीज़ें याद रखना। यानी वास्तविक होगा, वस्तु से छोटा होगा और उल्टा होगा। वस्तु के बराबर होगा, गलत है। वस्तु से छोटा होगा, सीधा होगा, गलत है क्योंकि इन्वर्टेड होगा। वस्तु से छोटा होगा सही है, उल्टा होगा सही है, ये सही हो गया। वस्तु के बराबर नहीं होगा क्योंकि छोटा होगा गलत है, सीधा होगा गलत, उल्टा होगा, ठीक है। तो तीन चीज़ याद रखना। रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो स्मॉल यानी छोटा होता है वस्तु से, और उल्टा होता है मतलब इन्वर्टेड होता है, और रियल होता है यानी वास्तविक होता है। तो देखिए दृष्टि पटल नेत्र का जो है भीतरी तंत्रिका स्तर है, यह अनेक परतों का बना होता है जिसकी रचना तंतुओं, तंत्रिका कोशिकाओं, शल्काओं और शंकुओं से होती है, शंकुओं से बनी होती है, ठीक है। देखिए किस, जब किसी वस्तु से निकली प्रकाश किरणें नेत्र में प्रवेश करती हैं तो कैमरे के नेगेटिव की भांति वस्तु की वास्तविक कोमा उल्टी तथा छोटी प्रतिमूर्ति नेत्र की रेटिना पर बनती है, ठीक है। तो वस्तु की वास्तविक, उल्टी और छोटी।
नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, इनमें से कौन सा हार्मोन उड़ो या लड़ो की धारणा से संबंधित है? मतलब फ्लाइट और फाइट हार्मोन भी इसको बोलते हैं। एड्रिनल ग्लैंड से निकलता है एड्रीनेलिन। इंसुलिन कहाँ से निकलता है? बीटा सेल से निकलता है पेनक्रियाज में। तो देखिए एड्रीनेलिन हार्मोन जो है अनुकंपी तंत्रिका तंत्र से नियंत्रित होने वाली क्रियाओं को नियमित करता है। यह कार्यकारी अंग को प्रभावित करता है। एड्रीनेलिन हमें संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए तैयार करता है। गुस्से या डर के समय उत्पन्न होने वाले हाव भाव एड्रीनेलिन के द्वारा उत्पन्न होते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। हमारे शरीर के पृष्ठ के नीचे जो वसा होती है ना, वह निम्नलिखित में से किस एक के विरुद्ध बाधा के रूप में कार्य करती है? बताइए। शरीर से ऊष्मा की हानि, नमक की हानि, तरल पदार्थों की हानि या हानिकारक सूक्ष्म जीवों के प्रवेश से रोकती है। क्या क्या करती है ये बताइए। ये जो है शरीर से ऊष्मा की हानि होने से जो है वो बचाती है। तो कार्बोहाइड्रेट की भांति जो वसाएँ होती हैं, ठीक है, वो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के यौगिक होते हैं, परंतु इनमें कार्बन और हाइड्रोजन की मात्रा बहुत अधिक तथा ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है। देखिए, इसलिए वसाएँ जो हैं जल के अणुओं की ओर आकर्षित नहीं होती, अर्थात ये जल में घुलनशील होती हैं। हमारे शरीर के पृष्ठ के नीचे जो वसा होती है वह शरीर से ऊष्मा की हानि के विरुद्ध बाधा के रूप में काम करती है। ठीक है, तो पंद्रह प्रश्न थे ये, अच्छे से इनकी प्रैक्टिस कम से कम एक बार कर लीजिएगा। ये था टेस्ट जनरल साइंस का। देखिए साइंस में ये सब छोटी चीज़ें जो हैं, जैसे कि केराटिन बाल में, नेल्स में, ये सब कहाँ पाया जाता है, बार बार पूछती रहती है UPPSC. और केमिकल नेम, ठीक है, विटामिनों के A B C D E और के तक, और बी में भी B one, B two, B three, B six, B seven, B nine, B बारह तक, ठीक है, और इनकी कमी से होने वाले रोग भी। और बाकी रेटिना हो गया, दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, दर्पण, दर्पण में समतल दर्पण हो गया, ठीक है, लेंस हो गया, उत्तल लेंस, अवतल लेंस, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण, यही सब है। चलिए इनकी प्रैक्टिस करते रहना। धन्यवाद।